भाई, आप तो यही सोच रहे होंगे कि मैं अंगूर को तेल में तल क्यों रही हूँ। इस तरीके से तो अंगूर सारे ख़राब हो जाएंगे, पर अंगूर बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, बल्कि हम अंगूर से जो बनाने जा रहे हैं उसका जायका और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। ये रेसिपी कोई नई रेसिपी नहीं है, बल्कि हमारी दादी नानी के ज़माने की रेसिपी है, बल्कि उससे पहले से ये चलती हुई आ रही है और इस रेसिपी को त्योहारों में भी बनाया जाता था, लेकिन अब इस रेसिपी को फाइव स्टार होटलों में भी बनाया जाता है। इतनी बढ़िया रेसिपी है ये। और फाइव स्टार होटलों में कोई ऐसी वैसी रेसिपी तो बनती नहीं है, ये बात तो आप भी जानते हो। वहाँ पे जो रेसिपी सबसे बेस्ट होती है ना, वही बनती है। तो चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और आप इस वीडियो को कहाँ कहाँ से देख रहे हो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अंगूर का हमें कलर चेंज नहीं करना है, हल्का सा सॉफ्ट हो जाए तब इसे निकाल के पानी में डाल देंगे। तो पानी से भरे बाउल में सभी अंगूर को मैं डाल दूँगी ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो पानी में आ जाए। और ऐसा करने से अंगूर भी जल्दी से ठंडे हो जाएंगे। तो जैसे अंगूर ठंडे हो जाएं, हम अंगूर को जो डंठल है ना, इससे अलग कर देंगे। तो एक एक करके हम सभी अंगूर को निकाल लेंगे। अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और इसी तरीके से हम सभी अंगूर को डंठल से अलग कर लेंगे। अब मैं एक जार लूँगी और सभी अंगूर को जार में ट्रांसफ़र कर दूँगी। और यहाँ पे डालूँगी एक मुट्ठी भर के बादाम और एक मुट्ठी भर के यहाँ पे काजू डालूँगी। दो से तीन चम्मच यहाँ पे हम सफ़ेद तिल भी ऐड कर देंगे और थोड़ा सा दूध डाल के इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। ड्राई फ्रूट को आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो देखिए पेस्ट बनके तैयार हो गया है। मैं आपको दिखा देती हूँ चम्मच से। ये पेस्ट बिल्कुल फाइन पेस्ट ही बनाया मैंने, हल्का सा दरदरा रखा है। आप भी जब पेस्ट बनाएं तो इसी तरीके से पेस्ट बनाएं। अब मैंने इधर गैस में पैन चढ़ा दिया है, उसमें डाल दूँगी चार से पाँच चम्मच देसी घी। इस रेसिपी को आप देसी घी में ही बनाएं, इसे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होता है। तो यहाँ पे जो कटोरी में रह गया था ना घी, वो भी मैं हाथ की हेल्प से पैन में डाल दी हूँ और साथ में डाल दूँगी यहाँ पे मैं मीठे के हिसाब से चीनी। तो पाँच से छः चम्मच यहाँ पे मैं चीनी ऐड कर रही हूँ, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो घी में हम चीनी को भूनेंगे मेल्ट होने तक। तो जब तक ये मेल्ट ना हो जाए हम इसे भूनते ही रहेंगे। तो देखिए ये मेल्ट होने लग गया है, इसका कलर भी चेंज हो गया। तो बस यहीं पे हम डाल देंगे सूजी। तो एक कटोरी यहाँ पे मैं सूजी ऐड कर रही हूँ। चीनी को हमें जलाना नहीं है, जैसे ही मेल्ट हो जाएगा बस वैसे ही हम सूजी यहाँ पे ऐड कर देंगे। तो अब सभी सूजी को हम घी में अच्छी तरह से मिला लेंगे। आप सोच भी नहीं सकते इतनी बढ़िया खुशबू आ रही है इस टाइम मेरे घर में, पूरे घर में इसकी खुशबू फैल गई है। तो सूजी को हम ज़्यादा लाल नहीं करेंगे, हल्का सा कलर चेंज होने तक इसे हम भूनेंगे। तो आप देख सकते हैं सूजी अच्छी तरह से भून गया और इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो ये बस यहीं पर हम ऐड कर देंगे अंगूर और काजू बादाम वाला पेस्ट। तो बस यहीं पर हम ऐड कर देंगे और अच्छी तरीके से आराम आराम से हम इसे सूजी में मिला लेंगे। यहाँ पर बिल्कुल भी डरने वाली बात नहीं है, सूजी में बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं पड़ेगी। बिल्कुल स्ट्रेचलर के हेल्प से आराम से हल्के हाथों से मिलाएं इसे।
और यहाँ पे मैं जार को भी धो के डाल दूँगी ताकि जो उसमें एक्स्ट्रा बचा हुआ था वो वेस्ट ना हो। तो जार में थोड़ा सा दूध डाल के मैंने घुमा लिया था, फिर यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया ताकि जो भी एक्स्ट्रा उसमें लगा हुआ था इसमें ऐड हो जाए और वेस्ट ना हो। तो आप भी दूध ही डालें, पानी को ऐड बिल्कुल भी ना करें। तो इसको हम भूनते हुए पूरी तरीके से सुखा लेंगे जब तक ये पैन ना छोड़ दे। तो देख सकते हैं आप, ये नीचे से चिपकने भी लग गया है और पैन को भी छोड़ दिया है। तो ऑलमोस्ट मेरा ये रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे मैं गैस को कर दूँगी ऑफ और दूसरी तरफ एक प्लेट में मैं कर दूँगी ग्रीसिंग। तो ग्रीसिंग भी आप देसी घी से ही करें और थोड़ा बढ़िया से हम ग्रीसिंग करेंगे ताकि हमारी रेसिपी जो नीचे से चिपके ना। तो अब हम इस अपनी रेसिपी को इस प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे और सभी को आराम आराम से डालने के बाद हम इसको सेट कर लेंगे। तो स्टैचुला की हेल्प से हम इसे सेट करेंगे, हाथ नहीं लगाएंगे क्योंकि बहुत ही ज़्यादा भी गर्म है ये। और सेट भी हमें अभी करना पड़ेगा वरना बाद में ये सेट नहीं होगा, सूख जाएगा। तो आप देख सकते हैं हमने कितना बढ़िया तरीके से इसे सेट कर लिया है। अब इसे हम रूम टेम्परेचर में या फ्रिज में एक घंटे के लिए रख देंगे। तो चलिए एक घंटा हो गया है, अब इसमें हम शेप देंगे। तो एक चाकू की हेल्प से मैं इसमें शेप दूंगी। तो मैं स्क्वायर शेप में काट रही हूँ, आप अपना मन चाहा शेप दे सकते हो जो अभी आपको पसंद हो। आप चाहे तो इसे लड्डू की तरह भी बना के रख सकते हो। और इतना सॉफ्ट है ये और खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी है, मुंह में जाते ही घुल जाएगा। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है, हमारा तो बहुत ही अच्छा बन के तैयार हुआ था ये। मेरे कहने पे इस रेसिपी को एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही बढ़िया रेसिपी है, बहुत ही लाजवाब बन के तैयार होता है। तो एक पीस मैं आपको निकाल के भी दिखा देती हूँ। यदि आप इस वीडियो को फेसबुक या इंस्टाग्राम पे देख रहे हो तो वहाँ पर फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया ये देखने में लग रहा है ना ये। तो मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए स्पॉन्जी भी बिल्कुल सॉफ्टनेस है। ये देखिए कितना स्मूथली टूट गया ना ये। बहुत ही कम लागत में बनने वाली ये मिठाई।